हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC और IRCTC के बारे में। IRCTC के लिए अगर यहाँ पे देखा जाए बड़ी अपडेट्स हैं और काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव अपडेट्स भी है जो कि हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। साथ ही साथ अगर आप देखोगे तो IRFC में एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला आज के दिन, उसके पीछे का रीज़न जानने का ट्राई करेंगे। Q4 से रिलेटेड भी बड़ी अपडेट निकल के आ रही है IRFC के लिए, वो भी हम इस वीडियो के थ्रू जानने का पूरा ट्राई करने वाले हैं और वो कहां कहां तक ये जो सिनेरियो वो बन सकता है इस सारी चीज़ों पे हम डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आपसे जस्ट एक रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे IRCTC के बारे में। IRCTC में आज आपको नेगेटिव मूवमेंट देखने को मिला। कल आपको एक अच्छा खासा पॉजिटिव साइड मूवमेंट देखने को मिला था, आज आपको नेगेटिव मूवमेंट देखने को मिला है करीबन 1.28% का। आठ सौ बाईस रुपये की क्लोजिंग है ये शेयर आज के दिन आपको बनाते हुए नजर आया है। अब यहाँ पे पिछले कुछ दिनों से इसमें थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट देखने को मिला है कि पिछले पाँच दिन में आपको छः परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न इस पर्टिकुलर स्टॉक ने बना के दिए हैं। क्योंकि अगर आप देखोगे स्प्लिट के बाद शेयर की जो कहानी है वो बिल्कुल चेंज हो गई और लोगों का विश्वास थोड़ा सा इस शेयर पे से हटने भी लगा था, because इसने इतने ज़्यादा रिटर्न्स पहले बना के दिए थे, लेकिन स्प्लिट के बाद सिनेरियो बिल्कुल चेंज हुआ। अब अगर हम यहाँ पे बात कर लें कि पिछले यहाँ पे छः महीने के जो रिटर्न्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा आपको डिसअपॉइंट करते हुए नज़र आएंगे, क्योंकि सिनेरियो आपको पता ही है करीबन आठ परसेंट के आसपास के नेगेटिव रिटर्न्स बना के दिए, लेकिन पिछले एक महीने में कहानी सुधरती हुई नज़र आ रही है और करीब साढ़े चौदह परसेंट के आसपास के रिटर्न इस स्टॉक ने बना लिए हैं पिछले एक महीने के अंदर अंदर। तो चीज़ें थोड़ी सी इंप्रूव हो रही हैं जो कि ख़राब हुई थी और स्टॉक पे फिर से शायद भरोसा बनते हुए नज़र आ रहा है और यहाँ पे अच्छी खासी बाइंग भी आपको देखने को मिल रही है। अब इस पर्टिकुलर रीज़न की वजह से मैं आपको एक यहाँ पे अपडेट निकल के आई जो कि काफ़ी बड़ी अपडेट है, वो मैं आपको बताता हूँ। IRCTC likely to run two Bharat Gaurav trains on Delhi Mumbai sector, यानी कि अगर आप देखोगे तो IRCTC दो भारत गौरव ट्रेन चलाने वाली है जो कि दिल्ली और मुंबई सेक्टर पे आपको चलते हुए नज़र आने वाली है। ये एक नया सिनेरियो बन के आया है जो कि अभी तक न्यूज़ में भी नहीं था और ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव माहौल IRCTC के लिए क्रिएट करते हुए नज़र आ सकता है आने वाले कुछ टाइम के अंदर अंदर। यहाँ पे अपडेट को अगर हम आगे देखें तो in a bid to promote the tourism in the country, Indian Railways had introduced Bharat Gaurav trains, first of its kind theme based tourist circuit trains. यानी कि अगर आप देखोगे तो टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए इंडियन रेलवेज की तरफ से बड़ा फैसला लिया गया है और भारत गौरव ट्रेन्स को चलाया जा रहा है। ये बेसिकली आपको पहली बारी कोई theme based tourism circuit trains की तरह देखने को मिलने वाली है।
अब अगर आप देखोगे तो बहुत सारे स्टेक होल्डर जो कि डिफरेंट जोन से हैं वो इसमें ऑलरेडी इंटरेस्ट दिखाना स्टार्ट कर चुके हैं। अब सबसे बड़ी बात, ये जो ट्रेन्स हैं वो आपको यहाँ पे IRCTC और प्राइवेट सेक्टर दोनों ही चलाते हुए नज़र आ सकते हैं। यानी कि अगर आप देखो कुछ दिनों पहले यहाँ पे बड़ा अपडेट निकल के आया था कि रेलवे मिनिस्टर की तरफ से बोला गया था कि प्राइवेटाइजेशन आपको इंडियन रेलवेज में नहीं देखने को मिलेगा। तो इसी वजह से अगर आप देखो, अगर हाँ भी हो गई होती तो यहाँ पे केवल जो कॉन्ट्रैक्ट जाता वो प्राइवेट सेक्टर में जाता। यहाँ पे अब IRCTC के पास भी ऑप्शन है कि वो भी बना सकते हैं, प्लस आपको प्राइवेट सेक्टर भी यहाँ पे बनाते हुए नज़र आ सकता है। IRCTC अगर आप देखोगे तो टोटल 11 पार्टीज़ हैं जिसमें आपको ये रजिस्टर होते हुए नज़र आ रही हैं। तो डेफिनेटली IRCTC के लिए एक बेहतरीन यहाँ पे ये जो सिनेरियो बनते हुए नज़र आ रहा है। करीबन 11 स्टेक होल्डर ने अभी तक भारत गौरव ट्रेन्स में इंटरेस्ट दिखा दिया है, जिसमें से साउथर्न जोन से अगर आप देखोगे तो 7 प्लेयर्स हैं, 2 यहाँ पे आपको सेंट्रल जोन से नज़र आते हैं और 1 each from northern and Hubli west south western zone. ये आपको पूरा सिनेरियो नज़र आता है। अब ये तो बात होगी भारत गौरव ट्रेन्स के बारे में, डेफिनेटली बड़ा सिनेरियो पॉजिटिव इंपैक्ट क्रिएट तो होना ही होना है। बाकी एक और न्यूज़ है, Want to explore all of the South India? IRCTC bring for you a lucrative tour package. यानी कि मैंने जो आपको बात बताई थी वो सच होते हुए नजर आ रही है। मैंने आपको बताया था पिछले कुछ दिनों में समर स्पेशल ट्रेन चलाई गई थी, मैंने आपको बताया था। अब ये धीरे धीरे करके नई ट्रेन आपको देखने को मिलते ही रहने वाली हैं, जो कि रेवेन्यू जनरेट करके देने वाली है IRCTC को बहुत ज़्यादा भयंकर। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये भी न्यूज़ निकल के आई है कि IRCTC ने एक ल्यूक्रेटिव टूर पैकेज निकाला है जिससे आप पूरा साउथ इंडिया एक ही बार में घूम सकते हो। बड़ा इनिशिएटिव है, पॉजिटिव इंपैक्ट डेफिनेटली यहाँ से भी क्रिएट होने वाला है और सिनेरियो यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा IRCTC के लिए बनते नजर आने वाला है। अगर आप बाइंग करना चाहते हो मेरे ख्याल से लॉन्ग टर्म के लिए तो कभी भी आप जा सकते हो। शॉर्ट टर्म के लिए मैंने आपको बताया ही था कि जब इसमें भयंकर गिरावट हो चुकी थी वहाँ पे मैंने बार बार ही आपको बोला था कि शॉर्ट टर्म में आप इसमें अपनी पोजीशन बना सकते हो। हज़ार से बारह सौ रुपये के टारगेट शॉर्ट टर्म के निकल के आ रहे हैं। लॉन्ग टर्म में आप कभी भी पोजीशन बना सकते हो। फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, मोनोपोली भी एक टाइप से, और यहाँ पे कोई भी दिक्कत वाली बात नज़र नहीं आती है। तो ये तो बात होगी IRCTC के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं IRFC के बारे में। IRFC अगर आज देखोगे आज एक अच्छा मूवमेंट दिखाते हुए नजर आया। मोस्टली इसमें ऐसे भी मूवमेंट देखने को नहीं मिलते। आज आपको 1.85% का अपसाइड मूवमेंट देखने को मिला। बाईस रुपये पाँच पैसे पर आज इसकी क्लोजिंग हुई। इक्कीस रुपये पैंसठ पैसे पर ओपन हुआ था। बाईस रुपये तीस पैसे का इसने हाई बनाया और लो बना 21.65, यानी कि एक टाइम पे आपको ढाई परसेंट के आसपास की इसमें मूवमेंट देखने को मिली थी, जो कि एक काफ़ी अच्छा खासा सिनेरियो क्रिएट किया था। अब यहाँ पे डेफिनेटली आपको पता ही है कि ट्रेडिंग विंडो क्लोज हो चुकी है, कभी भी आपको क्यू फोर के अपडेट्स आ सकते हैं। मेन चीज़ जो निकल के आ रही है इस बारी वो ये है कि शायद आपको IRFC की तरफ से एक अच्छा खासा डिविडेंड, फाइनल डिविडेंड मिल सकता है इस क्वार्टर में, लेकिन इस पर अभी तक कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आया है, तो इस वजह से अभी इस चीज़ पे पूरी श्योरिटी नहीं है। लेकिन जिस अकॉर्डिंग शेयर का परफॉर्मेंस है तो शायद कंपनी अपने शेयर होल्डर को रिटेन करने के लिए एक अच्छा डिविडेंड दे सकती है। बोनस के चांसेस बहुत कम है, स्प्लिट तो यहाँ पे हो ही नहीं सकता है। अब कुछ अपडेट्स हैं जो कि IRFC से रिलेटेड हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। PM Modi hails Konkan railway for completing 100% electrification of the entire route. यानी कि अगर आप देखोगे तो जो मैंने आपको बताया था कि जो रेलवे है उसको पूरी तरीके से आपको इलेक्ट्रिफिकेशन करने वाले हैं, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे पीएम मोदी की तरफ से भी इनिशिएटिव लेते हुए नजर आ रहे हैं। इसकी जो पूरी कॉस्ट होगी प्रोजेक्ट की वो करीबन बारह हज़ार सत्तासी यानी कि one two eight seven crore के आसपास नजर आएगी, जिसकी पूरी फाइनेंसिंग आपको IRFC करते हुए नजर आने वाला है। डेफिनेटली पॉजिटिव इंपैक्ट क्रिएट होगा, लेकिन बहुत बड़ा इंपैक्ट ऐसा नहीं है कि इस न्यूज़ की वजह से आपको 10% 20% का मूवमेंट देखने को मिलेगा। पॉजिटिव इंपैक्ट इस पर्टिकुलर न्यूज़ से माहौल अच्छा बन सकता है। Second update, Indian Railways gear up to become green railway by 2030। यानी कि अगर आप देखोगे तो इंडियन रेलवे पूरी तरीके से सोलर सिस्टम पे डिपेंड होने वाली है। ग्रीन रेलवे आपको ये इनिशिएटिव लेते हुए नजर आया है। डेफिनेटली 2030 तक आपको पूरा जो इंडियन रेलवे सिस्टम है वो ग्रीन रेलवे बनते हुए नजर आएगा, यानी कि सोलर जो भी एनर्जी है उस पर आपको ये ट्रांसफॉर्म होते हुए नजर आने वाला है। तो इसमें भी आपको IRFC में बहुत अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिलेगा। शेयर प्राइस की बात नहीं कर रहा हूँ, इसके फाइनेंशियल्स के बारे में बात कर रहा हूँ, क्योंकि शेयर प्राइस का लॉजिक मैं आपको बहुत बारी सेम चीज़ बता चुका हूँ, तो इस वीडियो में रिपीट करने का मतलब नहीं बनता है। तो मैंने आपको इन दोनों स्टॉक के बारे में सारा सिनेरियो बता दिया है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।